बहुत समय पहले की बात है जब सन्नी पाजी धिंचेक पूजा से प्यार किया करते थे जानता हूं कि तुम सिर्फ मुझसे प्यार करती हो सिर्फ मुझसे नई तुम सिर्फ मेरी हो और किसी की नहीं हो सकती हम दोनों के बीच अगर कोई आया तो समझो वह मर गया अगर इस चौकट पर बारात आई तो डोली की जगा उनकी अर्थियां उठेगी और सबसे पहले अर्थि उसकी उठेगी जिसके सर पर सहरा होगा लाशे बिचा दूगा लाशे धिंचक पूजा के इस धोके के बाद सनी पाजी को शराब की ऐसी लत लगी कि वह जब भी उसका गाना बच्ता सुनते वह अपना आपा खो बैठते फिर एक दिन सनी पाजी को अपने सूत्रों से पता चला कि धिंचक पूजा के गानों के पीछे किसका हाथ है इस आद्मी का हाथ है एक दिन उनको पता चला कि उनका मित्र मतुरादास धिंचक पूजा का सबसे बड़ा फैन है इसके बाद सनी पाजी ने तै कर लिया कि वह दिन चक पूजा के खिलाफ आवाज उठाएंगे फिर बिना हेलमेट के स्कूटर चलाते हुए पकड़े जाने पर जब धिंचक पूजा पर केस हुआ उसकी तारीक ही नहीं आई और अंत में जंदा ने अपना फैसला सुनाया तू गुновेगार है या बेगुना इसका फैसला होना तो अभी बाकी है अपराजी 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 और आज ये देश और सनी पाजी बहुत खुश हैं क्योंकि दिंचक पूजा ने काना-काना बंद कर दिया बधाई हो तो अगर आप लोगों को ये कहानी पसंद आई तो लाइक कीजिए, नए है तो सब्सक्राइब कीजिए and थांक्स फो वाचिंग